भगवान बताते हैं कर्तव्य कर्म पता होने चाहिए और निषिद्ध कर्म पता होने चाहिए। कर्तव्य कर्म जो ऊर्जा देते हैं, Constructive कर्म होते हैं, उन्हें जानिए। और जो Destructive कर्म हैं उन्हें निषिद्ध कर्म कहा जाता है, जिन्हें नहीं करना। ऐसा मन में बार-बार आता है कि क्या मैं जो कर रहा हूँ यह सही है या गलत है। कई बार हम फंसते हैं कि जो कर रहे हैं क्या गलत है या सही है। ये सही गलत का बार-बार मन में एक विचार आता जाता है। तो भगवान गीता में कहते हैं कि सही और गलत भी पता होना चाहिए। अब उसकी परिभाषा भी क्या है? जो कर्तव्य कर्म है वह हमारी ज़िंदगी को दिशा देते हैं, एक सही तरफ हमें लगाते हैं, वह है कर्तव्य कर्म। इसमें भी तीन डिवीजन बताई गई है। एक तो है रेगुलर कर्म जो रूटीन में हम करते हैं, जैसे सुबह उठना, स्नान करना, अपने काम पर जाना, भोजन बनाना, परिवार का ध्यान करना, ये सब रूटीन कर्म है, नित्य कर्म है। और कुछ कर्म होते हैं जिन्हें कहा जाता है नैमित्तिक कर्म, जो किसी कारण के कारण होते हैं। आप जा रहे हैं ऑफिस तैयार होकर और फोन आ गया कि अभी आपके कुछ रिश्तेदार घर आ रहे हैं और उनके लिए कुछ भोजन की व्यवस्था करनी है। अब सुबह-सुबह फ़ोन आया, अब एक कारण बना कि रिश्तेदार आ रहे हैं, अब उनके लिए जो व्यवस्था करनी है, उस व्यवस्था के लिए जो आप कर्म करते हैं उन्हें नैमित्तिक कर्म कहा जाता है। कोई कारण बना और आपने कर्म कर दिया। रास्ते में आपको कोई व्यक्ति दिखता है जिसका एक्सीडेंट हो गया है, वह गिर गया है। आपको कितनी भी जल्दी ऑफिस जाना हो, परंतु सामने एक व्यक्ति को गिरा हुआ देखकर आपका हृदय नहीं मानता कि आप उसे छोड़कर चले जाएं, तो आप उसको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। तो जो कर्म आपने किया वो नैमित्तिक कर्म हुआ, कारण के कारण। एक और कर्म बोला जाता है कर्तव्य कर्म में, जिसे काम्य कर्म कहते हैं, यानी किसी इच्छा और कामना के कारण जो कर्म होता है।
आप मंदिर गए और मंदिर में आपने देखा कि बहुत सारे गरीब लोग इकट्ठे हो रहे हैं, तो आपके मन में आया कि इनका भंडारा चल रहा है तो क्यों ना मैं भी गरीबों को कंबल बांट दूं। आपने कंबल खरीदे और उनको बांट दिया। तो जो कंबल आपने खरीदे गरीबों को बांटने के लिए, वो एक सात्विक इच्छा के कारण हुए। आज आपकी एक इच्छा है धर्म का काम करने की, तो धार्मिक कृत्य आप कर रहे हैं इच्छा के कारण। आपकी इच्छा है आज सभी को भोजन अच्छा बना के देने की, कि आज घर में सभी को मैं अच्छा भोजन बना के दूं। तो उस इच्छा के कारण जो आपने भोजन बनाया सबकी पसंद का, वो काम्य कर्म की श्रेणी में आता है। तो इच्छाओं से प्रेरित होकर जब भी हम कर्म करेंगे तो वो काम्य कर्म कहलाएगा, यानी कर्तव्य कर्म की श्रेणी में आ गया। ऐसे ही होते हैं कुछ कर्म जिन्हें करना ही नहीं चाहिए। उसे गीता कहती है कि वो निषिद्ध कर्म है, वो गलत कर्म है। अब मनुष्य फंसता है यहाँ पर। कई बार जो निषिद्ध कर्म हैं, जो शास्त्र बता रहे हैं, पर ऐसी कुछ सिचुएशन आती है कि वो निषिद्ध कर्म सही भी बन जाते हैं। फिर आप कंफ्यूज होते हैं कि अब क्या करें, अब तो फंस गए। जैसे हत्या करना पाप है, कोई भी मनुष्य नहीं करना चाहता, और हम किस लिए करें। परंतु जो सोल्जर होगा वॉर में बॉर्डर पर जाकर उसे लड़ना तो पड़ेगा ही, उसे लोगों को मारना भी पड़ेगा, क्योंकि वह योद्धा है, यह उसके कर्तव्य कर्म में आ गया। निषिद्ध कर्म कर्तव्य कर्म की श्रेणी में आ गया जब वह देश के लिए हो रहा है। तो बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस आती हैं जहाँ पर हमें अपनी बुद्धि से निर्णय लेना होता है कि इस सिचुएशन में यह कर्म निषिद्ध है या नहीं। कहते हैं कि एक बार एक ब्राह्मण जो सत्यव्रती था, हमेशा सत्य बोलता, सबका भला करता, उस ब्राह्मण के सामने एक गाय तेजी से गुजर कर चली गई।
अब ब्राह्मण हैरान हुआ कि गाय तो कभी इतनी तेजी से भागती नहीं है, क्या बात है, ये इतनी तेजी से भागकर गई। फिर थोड़ी देर में देखता है, पाँच मिनट बाद, कि एक व्यक्ति डंडा लेकर भागता हुआ आया और उस ब्राह्मण को देखकर उसके पास रुक गया और कहने लगा कि आप मुझे बताइए कि मेरी गाय किस दिशा की तरफ गई है। अब ब्राह्मण ने उससे पूछा कि तुम कौन हो और इस प्रकार से क्यों भाग रहे हो, तुम्हारे हाथ में ये हथियार क्यों है, ये डंडा, ये हथियार लेकर क्यों घूम रहे हो? तो उस व्यक्ति ने कहा कि मैं कसाई हूँ, गाय को काटना मेरा धंधा है, एक गाय बचकर भागी है, अब मैं इसे पकड़ना चाहता हूँ, पता नहीं कहाँ चली गई। आप तो सत्य बोलते हैं, आप इस पूरे इलाके में फेमस हैं कि सच बोलते हैं, अब आप सच बताइए मेरी गाय कहाँ गई है। अब वह ब्राह्मण सोच में पड़ गया, क्या करूं, यह तो निषिद्ध कर्म हुआ, मैं अगर झूठ बोलूं तो निषिद्ध और सच बताऊं तो भी निषिद्ध, क्योंकि गौ हत्या पाप है और ये पाप का भागीदारी मैं हो जाऊंगा। अब क्या करूं? अब सोच में ही पड़ गया। ऐसी बहुत सी सिचुएशन हमारी ज़िंदगी में भी आती हैं। कई बार हमारी आत्मा को कोई चीज़ गवारा नहीं होती, लेकिन बाहर कुछ और सिचुएशन बन रही होती है। कई बार हमारे सिद्धांतों के खिलाफ कुछ चीज़ हो रही होती है, परंतु फिर भी हमें करना पड़ता है, क्योंकि हमें लगता है इस मौके पे यह चीज़ सही है, इसे करने से दूसरे व्यक्ति का भला हो जाएगा, हम करते हैं। अब ब्राह्मण भी चकरा गया, करूं तो क्या करूं। अब वह कसाई बोला कि ब्राह्मण देवता, हुआ क्या है, सच बोलो। एक साधारण प्रश्न पूछा है, गाय कहाँ गई है, क्यों मेरा टाइम वेस्ट करते हो। अब उस ब्राह्मण ने उस कसाई की ओर देखकर कहा कि सोचने दो कि जो अब मैं कर्म करने जा रहा हूँ वह कर्म कर्तव्य कर्म है या निषिद्ध कर्म है, सोच के बोलने दो। तो ऐसी सिचुएशंस में मनुष्य फंसता है और इसी सिचुएशन से उबारने के लिए भगवान श्री कृष्ण गीता में बता रहे हैं कि कौन सा कर्म ठीक है और कौन सा कर्म ठीक नहीं है। इसके लिए हम अपनी बुद्धि से निर्णय कैसे लेंगे?